करें किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी जब बचा हो एक महीना या एक हफ्ता या फिर एक दिन। तो आज की वीडियो हमारी होने वाली है कि कम समय में हम किसी भी एग्ज़ाम, चाहे आप बोर्ड एग्जामिनेशन दे रहे हो कि चाहे आप ओलंपियाड एग्जामिनेशन दे रहे हो, कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, किसी भी क्लास में हो, कम समय में हम एग्ज़ाम की तैयारी किस तरीके से कर सकते हैं। जब भी कोई एग्ज़ाम शुरू होने वाला होता है तो बहुत से स्टूडेंट जो है वो अक्सर एक बड़ी समस्या का सामना करते हैं। और समस्या क्या है कि भाई बहुत ज़्यादा सिलेबस है और समय बहुत कम है, तो किस तरीके से हम कम समय में अपना पूरा सिलेबस कवर कर सकते हैं। अक्सर स्टूडेंट इंटरनेट में कुछ इस तरह के सवालों के जो आंसर है वो ढूंढते हैं, जैसे एग्ज़ाम की तैयारी एक महीने में कैसे करें, एक महीने में 90 प्लस परसेंटेज कैसे गेन करें। तो आज हम यहाँ आपको कुछ टिप्स ऐसी देंगे जिससे आप बहुत कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कर सकते हैं और एग्ज़ाम में बहुत अच्छा स्कोर गेन कर सकते हैं। ये खास टिप्स आपकी हर सिचुएशन में हेल्प करेगी, चाहे एग्ज़ाम की तैयारी में एक महीना बचा हो, एक हफ्ता या एक दिन। तो आइए जानते हैं कुछ खास टिप्स। सबसे पहले पुराने पेपर और सिलेबस देखें, थोड़ा सर्च करें। किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी शुरू करने से पहले पूरा सिलेबस पहले देख लें कि आपके सिलेबस में क्या-क्या है। पहले जाने कि सिलेबस में कितने चैप्टर और टॉपिक दिए गए हैं। फिर पुराने पेपर्स देखकर यह जानने की कोशिश करें कि किस चैप्टर से कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, किस चैप्टर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर चैप्टर से वो वाला चैप्टर आप देखें जिससे सबसे कम क्वेश्चन अभी तक आए हैं, किस, किस चैप्टर से इजी क्वेश्चंस आए हैं और किस चैप्टर से टफ क्वेश्चंस आए हैं। इस पूरी एनालिसिस के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा चैप्टर एग्ज़ाम के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि कौन सा चैप्टर आप आसानी से तैयार कर सकते हैं और किस चैप्टर को किस चैप्टर को आपको स्टडी करने में, उसको तैयार करने में मुश्किल आ सकती है। अगर आपके पास एग्ज़ाम की तैयारी के लिए एक महीने का समय है तो आप इस एनालिसिस में आधे से एक दिन का समय दे सकते हैं। अगर आपके पास एक दिन का समय है तो ये एनालिसिस आपको 10 से 15 मिनट में ही करनी होगी।
अब सेकेंड टिप जो है, चैप्टर को तैयार करने के लिए एक प्राथमिकता और टाइम टेबल सेट करें कि भाई आपको किसको प्रेफरेंस देनी है और आपका टाइम टेबल क्या होना चाहिए। सिलेबस और पुराने पेपर्स की एनालिसिस के बाद चैप्टर्स को तैयार करने के लिए एक प्रेफरेंस सेट करें और एक टाइम टेबल भी बनाएं। हो सकता है कि कोई चैप्टर तैयार करते वक्त 10-15 मिनट कम ज़्यादा ले सकता है आपको, इसलिए टाइम टेबल बनाते वक्त चैप्टर और टॉपिक के लिए कुछ समय मार्जिन दें। एक बार टाइम टेबल सेट कर लें, बार बार टाइम टेबल को ना बदलें। अगर आप बार बार टाइम टेबल बदलते रहेंगे तो आपकी तैयारी बिल्कुल भी नहीं हो पाएगी। इसीलिए आप सख्ती से पालन करें, जो भी आप टाइम टेबल बना रहे हैं उसी पर रहें, उसी के हिसाब से चैप्टर वाइज आप तैयारी करें। बार बार ये ना सोचें कि चलिए इस टाइम ये सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं, उस टाइम वो वाला सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं। नहीं, आपने जिस तरीके से सीक्वेंस से बनाया है अपना टाइम टेबल, उसी तरह से आपको पढ़ाई भी करनी है। थर्ड टिप जो है वो आसान चैप्टर्स को पहले तैयार करें। तो जब आप इजी चैप्टर पहले तैयार करते हैं तो आपको आसानी से वो याद हो जाते हैं और आप में जो कॉन्फिडेंस आता है उस कॉन्फिडेंस के सहारे आप जो टफ, आपको जो सब्जेक्ट लगते हैं या टफ चैप्टर लगता है उसको भी आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। कुछ लोग जो होते हैं वो पहले टफ चैप्टर करने लगते हैं। क्या होता है कि वो याद नहीं हो पाता है उनको और उनका कॉन्फिडेंस थोड़ा कम होने लगता है, जिसकी वजह से जो इजी चैप्टर्स होते हैं उनको भी वो भूलने लगते हैं। इसीलिए सबसे पहले आसान चैप्टर्स को आप याद कर लीजिए और मेरा मानना है उसको याद करने के बाद आप जो टफ चैप्टर्स हैं उनको भी बहुत आसानी से याद कर सकते हैं। जब भी आप पढ़ाई करें तो पॉइंट्स बनाकर पढ़ें। पॉइंट्स बनाकर पढ़ाई करने से आपको रिवीजन करने में बहुत आसानी रहती है, खासकर उस समय जब एग्ज़ाम शुरू होने से पहले कुछ घंटों पहले का जो समय बचता है। सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के उत्तर देते समय अगर आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट्स याद होंगे तो आप आसानी से उसका बड़ा आंसर भी लिख सकते हैं। इसलिए क्वेश्चंस को, आंसर्स को हमेशा पॉइंट्स बनाकर पढ़ना और याद करना चाहिए। नेक्स्ट, जिस जिस चीज़ की ज़रूरत हो सिर्फ उसे साथ रखें।
जब समय कम हो और सिलेबस ज़्यादा हो तो एक एक मिनट भी आपका जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट होता है। इसलिए जब पढ़ाई करें तो आपके पास सिर्फ ज़रूरत की चीज़ें ही हों, जैसे सब्जेक्ट से जुड़ी बुक्स, डिक्शनरी और बीच-बीच में आप थोड़ा पानी वानी जो भी आपको पीना हो उसको साथ में ही रखें। उस चीज़ के साथ ना रखने से आपकी पढ़ाई का जो कंसंट्रेशन है ना वो बिगड़ जाता है। यदि आपकी पढ़ाई जो है वो लैपटॉप से ज़रूरी ना हो तो लैपटॉप और मोबाइल को थोड़ा दूर ही रखें। लैपटॉप और मोबाइल का उपयोग बिल्कुल भी ना करें। इंटरनेट से सर्च करने की कोशिश ना करें किसी भी क्वेश्चन का आंसर, जहाँ तक हो बुक से ही अपनी पढ़ाई करें। जब आपके पास कम समय हो तो पढ़ाई के बीच में ब्रेक लेने से बचना चाहिए। अगर आप पढ़ाई के बीच में बार-बार ब्रेक लेंगे तो आपकी जो कंसंट्रेशन है वो बिगड़ जाएगा। एक चैप्टर पढ़ते हुए बोर हो गए हों, आपको ब्रेक लेने का मन कर रहा हो तो थोड़ी देर के लिए दूसरा सब्जेक्ट या फिर कोई दूसरा टॉपिक पढ़ सकते हैं। ये कुछ ऐसे टिप्स हैं जिससे आप कम समय में अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर आपको मिल सकता है। सबसे इम्पोर्टेंट बात ध्यान देने वाली ये है कि आप एक बार पढ़ाई का टाइम टेबल बनाने के बाद बार-बार बदलाव ना करें। अक्सर ये देखा गया है कि कोई स्टूडेंट है, एक बार टाइम टेबल सेट कर लेते हैं, उसे ठीक से फॉलो नहीं कर पाते हैं। समय कम होने पर नया टाइम टेबल बना लेते हैं, बार-बार टाइम टेबल को चेंज करते रहते हैं। इस तरह से साइकिल बार-बार चलती रहती है और आप जो आपकी कैपेसिटी है उसके अनुसार आप तैयारी नहीं कर पाते हैं। कठिन परिश्रम के द्वारा, हार्ड वर्क के द्वारा इन दिक्कतों से आसानी से बचा जा सकता है और अपने लक्ष्य को आसानी से पाया जा सकता है। तो अगर टिप आपकी थोड़ी भी हेल्पफुल रही हो तो आप इन टिप्स को फॉलो कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.